नमस्कार साथियों, Jeevan Jyoti डॉट शक्ति प्रोग्राम में एक बार आपका फिर से हार्दिक स्वागत है। साथियों, मैं आपको दिखाना चाहूँगा आंवला। ये जो आप देख रहे हैं आंवले का फल। आंवला किसी परिचय का मोहताज नहीं। आंवला अपने आप में एक दिव्य औषधि है। आंवले को साथियों महारसायन के रूप में मान्यता प्राप्त है और महारसायन वो होता है जो शरीर के सभी अंगों पे कार्य करता हो, उसको महारसायन बोला जाता है। वैसे तो हम आंवला हर इंसान जानता है, सभी जानते हैं आंवले के बारे में, किंतु आंवले के कुछ ऐसे औषधीय गुण हैं जिनसे शायद आप परिचित हों या ना परिचित हों। तो मैं आपको आंवले के और भी ऐसे कई रहस्य हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा। तो साथियों, सबसे पहले हम जानते हैं इसमें कौन-कौन से केमिकल पाए जाते हैं। साथियों, आंवला जो है, इसमें आंवले के फल में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसमें नारंगी के मुकाबले 20 गुना अधिक विटामिन सी पाया जाता है। आंवले में गैलिक एसिड, टैनिक एसिड, निर्यात शर्करा, एल्ब्यूमिन, सेल्यूलोज तथा कैल्शियम पाए जाते हैं। फल के कल्क और स्वरस में प्रति 100 ग्राम में पाए जाने वाले घटक निम्न प्रकार हैं। यदि आप 100 ग्राम आंवला लेते हैं, जैसे कि ये 100 ग्राम आंवला है, तो 100 ग्राम आंवले के अंदर जल की मात्रा इक्यासी मिलीग्राम होती है और प्रोटीन की 5 ग्राम, वसा 1 ग्राम और फास्फोरस 2 मिलीग्राम, कैल्शियम 5 मिलीग्राम, लौह 1.2 मिलीग्राम, निकोटिनिक एसिड 2 मिलीग्राम, टैनिन फल में 28 तत्व में 21, तने में, तने की छाल में एट दशमलव आठ दशमलव नौ, पत्तों में बाईस प्रतिशत होता है। बीजों में भूरे पीले रंग का एक स्थिर तैल भी निकलता है और ये आंवला जो है त्रिदोष नाशक है। अम्ल से वात का, मधुर से शीत का, पित्त तथा रुचकाय होने से कारण कफ का नाश करता है। ये कुष्ठधन, ज्वरधन और हृदय को बल देने वाला और शोणित स्थापन है, वृक्ष और गर्भ स्थापन है। आंवला वात पित्त कफ कुष्ठ को नष्ट करता है तथा आँखों के लिए हितकारी, अग्निदीपक और विषम ज्वर को नष्ट करता है।
आंवला, हरड़, पीपली सब प्रकार के ज्वरों को नष्ट करता है। आंवला थोड़ा मधुर, कसाय, कटु रस आँखों के लिए हितकारी, त्रिदोषनाशक, वृष शुक्रवर्धक है। तो साथियों, ये था आंवले का गुणधर्म। अब मैं आपको बताता हूँ इसके औषधीय प्रयोग। तो साथियों, इसका हम नेत्र रोग में प्रयोग कर सकते हैं। 20 से 50 ग्राम आंवला ले लीजिए, 20 से 50 ग्राम आंवले का फल, और इनको अच्छी तरह कूट लीजिए। कूटने के बाद दो घंटे तक आधा किलोग्राम पानी में उबाल कर उस जल को छान कर दिन में तीन बार आँखों में डालने से नेत्र के सभी रोगों का, सभी रोगों में लाभ मिलता है। तथा दूसरा, जब पेड़ के अंदर आंवला लगा हो तो उसके अंदर एक छेद कर देना चाहिए। इसके अंदर एक छेद कर देने से, सुई से छेद कर देना चाहिए। और जब आंवले के छेद से जो द्रव्य निकलता है उसके, उसको आँखों के चारों ओर लगाने से भी आँखों की सभी सभी बीमारियाँ में लाभ मिलता है। दूसरा साथियों, इसका मैं बालों में जो छोटी उम्र में लोगों के बाल सफ़ेद हो जाते हैं, टूट जाते हैं, बालों में रूखापन आ जाता है, तो उसके लिए बताना चाहूँगा कि 30 ग्राम सूखा आंवला ले लीजिए। जैसे कि ये अभी ताज़ा आंवला है, ये ताज़ा आंवले का फल है, तो आप इसको 30 ग्राम सूखा आंवला ले लीजिए और 10 ग्राम बहेड़ा और 10 ग्राम 10 ग्राम बहेड़ा ले लीजिए। और जो आम की गुठली होती है, आम की गुठली का गिरी 50 ग्राम, इन तीनों को ले लीजिए। और साथ में 10 ग्राम लौह चूर्ण, लौह चूर्ण 10 ग्राम लेकर के इन सबको अच्छी तरह कूट कर और रात भर कढ़ाई में इसको रख दीजिए। और सवेरे इसका जो पेस्ट बनेगा उसको बालों में लगाने से जो छोटी उम्र में बाल सफ़ेद हो जाते हैं तो वो बाल धीरे-धीरे काले हो जाएंगे और बालों का टूटना और झड़ना बंद हो जाएगा। तथा एक बालों का और प्रयोग बताता हूँ। आंवला, रीठा, सिक्काकाई, इन तीनों को बराबर बराबर ले लीजिए ले लीजिए और इनको एक घंटे के लिए भिगो दीजिए। एक घंटे बाद भिगोने के बाद में इनको थोड़ा उबाल लीजिए। उबालने के बाद में, छानने के बाद में जो पेस्ट निकलेगा वो इतना बढ़िया शैम्पू होगा कि आप जब उससे बालों को धोएंगे तो आपके बाल चमकदार, रेशम की तरह मुलायम और लंबे हो जाएंगे और बालों में रूसी वगैरह है तो वो भी उनका नाश हो जाएगा और आपके बालों का हर प्रकार की बीमारी ठीक हो जाएगी।
दूसरा साथियों, यदि किसी को बिना वजह उल्टियाँ आ रही हों तो उसको रोकने के लिए उल्टियों में क्या करेंगे, अगर किसी को ज़्यादा उल्टी आ रही है तो आंवले का 10 से 20 मिलीलीटर रस ले लीजिए और 5 से 10 ग्राम मिश्री इन दोनों को मिला करके ये दिन में दो से तीन बार देने से जो है किसी प्रकार की जो उल्टी होती है उसमें भी आराम आता है। और साथियों, आंवले का दूसरा इसका प्रयोग है, आंवले का 20 ग्राम रस ले लीजिए और एक ग्राम शुद्ध शहद ले लीजिए और 10 ग्राम सफ़ेद चंदन का पाउडर मिला लीजिए, सफ़ेद सफ़ेद चंदन का चूर्ण मिला लीजिए। इन तीनों को मिला करके और पिलाने से तुरंत प्रभाव से उल्टी बंद हो जाती है। साथियों, इसी तरह यदि किसी को पीलिया हो गया हो और पीलिया से आराम नहीं मिल रहा हो तो उसके लिए क्या करेंगे, आप ये आंवला ले लीजिए और आंवले की चटनी बना लीजिए। आंवले की चटनी कूट कर और मिक्सी में डालकर भी बनाई जा सकती है। तो आंवले की चटनी को पीस करके और उसमें शुद्ध शहद डाल करके और पीलिया के रोगी को खिलाने से पीलिया जल्दी ही ठीक हो जाता है। दूसरा साथियों, यदि किसी को कब्ज है, कब्ज की शिकायत रहती है तो कब्ज की शिकायत के लिए आप आंवले फल का चूर्ण ले लीजिए। आंवले फल का चूर्ण सेवन करने से सिर दर्द, कब्ज और आँखों में भी बहुत लाभ देता है। तो इससे अगर किसी को बवासीर है, बदहजमी है तो उसमें भी आंवला एक बहुत ही उत्तम औषधि है। तो आप क्या करें, जिनको कब्ज है तो कब्ज वालों को रात को त्रिफला लेना चाहिए। हरड़ बहेड़ा आंवला, हरड़ बहेड़ा आंवले का त्रिफला बाज़ार में आपको आसानी से मिल जाता है। तो आप जो है उसको रात को सोते समय एक चम्मच आंवला हरड़ बहेड़ा का चूरन त्रिफला जिसको कहते हैं, एक चम्मच चूरन ठंडे पानी के साथ में लेने से और हर तरह की कब्ज ख़त्म हो जाती है। दूसरा साथियों, अगर किसी को बवासीर है, बवासीर तकलीफ़ दे रही है बहुत ज़्यादा, तो उसके लिए क्या करें, ये जो आंवला है इस आंवले को आप छील लीजिए, इसको ले लीजिए और अच्छी तरह इसको कूट लीजिए, मिक्सी में इसको पीस लीजिए। पीसने के बाद में जब इसकी लुगदी बन जाएगी, पिट्ठी बन जाएगी, तो आप क्या करें, एक बर्तन लें मिट्टी का और उसके चारों तरफ बाहर से इसको लेप कर दें अच्छी तरह। और लेप करने के बाद में उसके अंदर मट्ठा बना के रखें, छाछ जिसको हम कहते हैं, छाछ बना के रखें। और उस छाछ को जिसको बवासीर की बीमारी है उस रोगी को पिलाने से उसकी हर तरह की बवासीर, चाहे सूखी हो या बादी हो, दोनों तरह की बवासीर ठीक हो जाती है।
साथियों, दूसरा, यदि किसी को स्वप्न दोष या शुक्रमेह की बीमारी है तो धूप में आप इसको आंवले को सुखा लीजिए। धूप में जो आंवले का चूर्ण मिलता है उसको आंवले की गुठली सहित, गुठली रहित चूर्ण ले लीजिए आप और उसमें दुगनी मिश्री मिला लीजिए और दुगनी मिश्री मिलाकर 250 ग्राम तक ताज़ा जल में 15 दिनों तक लगातार सेवन करने से स्वप्न दोष, शुक्रमेह आदि रोगों में निश्चित रूप से लाभ मिलता है। साथ ही दूसरा, जिनको गुल्म रोग हो जाता है तो गुल्म रोग वात, पित्त और कफ के खराबी के कारण गुल्म रोग हो जाता है। तो उसमें क्या करेंगे, आंवले का रस, जैसे कि ये आंवले का है, आप इसको अपने घर में मिक्सी में पीस के, इसको काट के इसका बीज निकाल के मिक्सी में पीस के इसको कपड़ा छन करके इसका रस निकाल लीजिए आंवले का। और आंवले के रस में काली मिर्च, काली मिर्च का चूर्ण मिला करके पीने से जो आदमी जिनको गुल्म रोग है तो उनका गुल्म रोग ठीक होता है और वात पित्त कफ तीनों बैलेंस हो जाते हैं। दूसरा साथी, यदि किसी को प्रमेह हो गया है तो प्रमेह में आप क्या करें, आंवला, हरड़, बहेड़ा, नागरमोथा, दारू हल्दी, देवदारू, इन सबको बराबर बराबर मात्रा में लेकर यथाविधि उसका क्वाथ करके 10 से 20 ग्राम की मात्रा में सवेरे शाम पिलाने से जिनको प्रमेह की बीमारी है उनकी बीमारी ठीक हो जाती है। साथ ही जिन जिन महिलाओं को रक्त प्रदर की बीमारी है तो उनको क्या करना चाहिए, आंवले का रस ले लेना, आंवले का रस लेना चाहिए। 20 ग्राम में 1 ग्राम जीरा चूर्ण, जीरा जो होता है हमारी रसोई में आराम से मिल जाता है, तो 20 ग्राम आंवले के रस में 1 ग्राम जीरा चूर्ण मिला करके दिन में दो बार सेवन करें। इससे जो है आराम से कुछ दिनों तक सेवन करने से रक्त प्रदर की बीमारी ठीक ठीक हो जाती है। साथ ही इसी तरह जिनको श्वेत प्रदर है, श्वेत प्रदर के अंदर आंवले के 20 से 30 ग्राम बीज ले लीजिए। इसके सिर्फ इसको छिलके के इसके अंदर जो बीज मिलेगा 20 से 30 ग्राम बीज ले लीजिए और इन बीजों को अच्छी तरह मिक्सी में पीस लीजिए और पीसने के बाद में जो पानी बनेगा उसका, उसमें दो चम्मच शहद और पिसी हुई मिश्री मिलाकर पीने से श्वेत प्रदर में लाभ होता है।
तो श्वेत प्रदर में आपको क्या करना है कि ये जो इसके अंदर का बीज है, इसके बीज आप जब इसको छिलेंगे तो इसके अंदर बीज मिलेगा और उस बीज को जब फोड़ेंगे तो उसके अंदर भी बीज मिलेगा। तो जब उसके अंदर बीज मिलेंगे, उन बीजों को लेना है आपने। इसके अंदर एक बीज होता है और जब उस, उसको फोड़ेंगे तो उसके अंदर भी एक बीज मिलेगा। उन बीजों को ले करके 20 से 30 ग्राम बीज ले लीजिए और उसको पानी में पीस लीजिए। पानी में पीसने के बाद में उसमें दो चम्मच शहद और पिसी हुई मिश्री मिलाकर पीने से श्वेत प्रदर जल्दी ही ठीक हो जाता है। साथ ही इसी तरह जिनको कफ ज़्यादा बन रहा है और कफ के साथ में बुखार भी आ रहा है बहुत तेज़, आराम नहीं आ रहा है, तो उसमें मोथा ले लीजिए। दस ग्राम मोथा, दस ग्राम इंद्रजो, दस ग्राम हरड़, दस ग्राम बहेड़ा और दस ग्राम आंवला, दस ग्राम कुटकी, दस ग्राम फालसा, इन सबको मिला लीजिए और इनको एक लीटर पानी में डाल करके इसको उबाल लीजिए, जितना कि इसका तीसरा हिस्सा बच जाए, चौथाई हिस्सा तक इसको उबाल लीजिए। और उबालने के बाद जो इसका क्वाथ बनेगा उसको पिलाने से हर प्रकार के बुखार, कफ और ज्वर का नाश होता है। साथ ही जिनको रक्तपित्त हो की बीमारी हो गई हो तो रक्तपित्त में वात पित्त कफ जब तीनों में गड़बड़ हो जाता है तो मरीज को रक्तपित्त हो जाता है। और उसके लिए आपको क्या करना है, रक्तपित्त में 10 से 20 मिलीलीटर आंवले का रस ले लीजिए और 2 ग्राम हल्दी का चूर्ण ले लीजिए और 1 ग्राम शुद्ध शहद मिलाकर दिन में तीन बार पिलाने से रक्तपित्त ठीक हो जाता है। साथियों, जिनकी पित्त की बीमारी है, जो लोग पित्त से परेशान हैं और उनको उल्टी आ जाती है कुछ भी खाते समय, जैसे खाया और खाने के बाद में तुरंत उल्टी आ जाती है, तो इसमें पित्त की खराबी होती है और उसके लिए सुबह खाली पेट एक से दो आंवले का मुरब्बा खाने से पित्त की बीमारी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। दूसरा साथियों, बाज़ार से सूखा आंवला ले लीजिए। सूखा आंवला मैं आपको दिखाता हूँ कैसा होता है। ये देखिए, ये इस तरह का आपको बाज़ार से सूखा आंवला मिल जाता है। ये सूखा आंवला है। तो आप इस तरह का आंवला बाज़ार से ले लीजिए और इसको मिक्सी में कूट कर इसको कूट छान करके रख लीजिए और रोज़ शाम को एक चम्मच केवल आंवला चूर्ण और एक चम्मच शहद मिला करके खाने से केवल शहद और आंवला एकमात्र एक ऐसी दवाई है, इनको मिला करके खाने से आपकी जो 80 साल के यदि कोई बूढ़ा है तो वो भी ऐसा प्रसन्न दिखाई देगा जैसे कि वो 30 साल का नवयुवक। तो साथियों, ये केवल आंवला अगर आप किसी तरह से नहीं सेवन कर सकते हो तो केवल आंवले को इतना मात्र सेवन करने से ही रोज़ शाम को एक चम्मच जब आप खाना खा के और उसके बाद जब सोएं उससे आधा घंटा पहले या एक घंटा पहले ले लीजिए तो बहुत अच्छी बात है। एक चम्मच आंवले का चूर्ण, एक चम्मच शुद्ध शहद मिला करके इसको चाटने से हर प्रकार के धीरे धीरे रोगों का नाश होता है और आदमी स्वयं अपने आप ही किसी भी बिना बीमारी के जो है वो नौजवान दिखाई देता है। उसके बालों की बीमारी दूर होती है, आँखों की बीमारी दूर होती है और शरीर हष्ट-पुष्ट और सुंदर होता है। इसीलिए आंवले को मैंने कहा था कि आंवला महारसायन है जो कि एकमात्र पूरे शरीर पे ये अपने आप ही काम करता है। तो हमें ज़रूरत है आंवला सेवन करने की। तो साथियों, ये था आंवले के बारे में एक छोटा सा परिचय जो मैंने अपनी ज्ञान और चरक संहिता में पढ़ के आपको दिया है। तो आप जो है आंवले का सेवन कीजिए और इसका लाभ उठाइए। नमस्कार, धन्यवाद।